नमस्कार दोस्तों, मैं संदीप, स्वागत है आप सभी का आज की इस नई एंड फ्रेश वीडियो में। दोस्तों, आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं जो भी बीए के छात्र हैं, जिनका सब्जेक्ट समाजशास्त्र यानी कि सोशोलॉजी है, उनके लिए ये वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि जिनका भी एग्जाम सेशन 2021 और 22 में होने वाला है, उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। जिनका सब्जेक्ट समाजशास्त्र है, वो चाहे बीए फर्स्ट ईयर के स्टूडेंट हो, चाहे सेकेंड ईयर के हो, चाहे थर्ड ईयर के हो, सभी के लिए लगभग इंपॉर्टेंट है, लेकिन खासकर फर्स्ट ईयर वालों के लिए इंपॉर्टेंट है, क्योंकि इस वीडियो में मैं क्वेश्चन और आंसर दोनों बता दोनों बताने वाला हूं, जो कि पिछले कई सालों में कई बार रिपीटेड क्वेश्चन भी हैं और आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी हेल्पफुल इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। चलिए बिना देरी के वीडियो में आगे बढ़ते हुए एक करके क्वेश्चन बताएंगे और उसका आंसर भी करेंगे। जिन भी छात्रों का राइट आंसर मालूम होगा वो कमेंट करेंगे, ठीक है। और मैं आप ये भी बता दूं कि इस चैनल के माध्यम से सभी छात्रों की सभी मॉडल पेपर जो भी वो प्रोवाइड किए जाएंगे, बस आपको थोड़ा वेट करना होगा, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में Telegram चैनल का लिंक है, उससे ज्वाइन हो जाइए, वहाँ पर बहुत सारी अपडेट मिलेंगी, क्योंकि कुल मिला के ये पूरा चैनल है वो पैकेज है, यानी यूनिवर्सिटी और कॉलेज के जो भी B A B S C B com के छात्र हैं उन सभी छात्रों की तैयारी इस चैनल के माध्यम से कराई जाएगी, ठीक है। तो चलिए बढ़ते हैं आज के पहले क्वेश्चन की ओर, जो कि समाजशास्त्र से संबंधित क्वेश्चन है। और इस वीडियो में जितने भी क्वेश्चन इंक्लूड किए हैं मैंने, आप सभी को बता दूं कि एक समाजशास्त्र में चैप्टर है जिसका नाम है विवाह प्रथा, ठीक है, विवाह, ठीक है। तो उससे संबंधित पाँच छः क्वेश्चन पूछे जाते हैं, तो वही सारे क्वेश्चन मैंने इंक्लूड किए गए। यूनिट है थर्ड, ठीक है, यूनिट है थर्ड और जो चैप्टर है वो विवाह का है। तो ध्यान से समझेंगे, आपको बहुत सारी जानकारी भी मिलेंगी और इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन मिलेंगे जो कि आपके एग्जाम में काफ़ी हेल्पफुल होंगे। पहला क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन एक विवाह का प्रकार नहीं है? समूह विवाह, बहुपत्नी विवाह, एक विवाह, इनमें से कोई नहीं। ये सारे क्वेश्चन रिपीटेड हैं, तो आपको ऑप्शन मिल गए हैं और क्वेश्चन थोड़ा कंफ्यूज करने वाले आएंगे, तो कंफ्यूज मत होइएगा। इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि जो निम्नलिखित में से ऑप्शन दिए गए हैं इनमें से एक विवाह का प्रकार कौन सा नहीं है? समूह विवाह, बहुपत्नी विवाह, एक विवाह, इनमें से कोई नहीं। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा इनमें से कोई नहीं। यहाँ पर कह रहा है एक विवाह का प्रकार नहीं है, यानी कि इनमें से कोई नहीं, यानी कि ये सब विवाह के प्रकार हैं। ओके, यहाँ पर क्वेश्चन अगर कहीं यहाँ पर होता कि निम्नलिखित में से, ठीक है, निम्नलिखित में से कौन सा एक विवाह का प्रकार है, तो आप लोग इसमें सिलेक्ट करते जो भी होता, क्योंकि ये भी सही है, ये भी सही है, ये भी सही है, तो इसलिए क्वेश्चन कह दिया गया कि इनमें से विवाह का प्रकार कौन नहीं है, तो ये नहीं है और सब हैं, यानी कि समूह, बहुपत्नी और एक विवाह। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि इनमें से आप विवाह को क्या कहेंगे? धार्मिक संस्कार कहेंगे, संस्था कहेंगे, ए और बी दोनों कहेंगे, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो विवाह को आप क्या कहेंगे या आप क्या समझते हैं?
तो इसमें ऑप्शन मिल गए हैं आपको, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा विवाह को आप संस्था कहेंगे, क्योंकि समाज में विवाह को एक संस्था कहा गया है, या फिर आप कह सकते हैं समाजशास्त्री के द्वारा कही गई है, या फिर जो दार्शनिक थे उनके द्वारा ये बात कही गई है, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा बी नंबर, ठीक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि एक व्यक्ति अपने जीवन साथी का चुनाव अपने ही समूह से करता है तो उसे क्या कहते हैं? यानी कि इस क्वेश्चन का मतलब ये है कि यदि कोई व्यक्ति है, ठीक है, या कोई लड़का है जो अपने जीवन साथी यानी कि अपनी पत्नी का, ठीक है, चुनाव, चुनाव का मतलब ये है कि पसंद करता है अपने ही समूह का, यानी कि अपने ही जाति का, ओके, अपने ही जात का। जैसे कि कोई अब एग्जाम्पल के लिए हम रख सकते हैं, कोई शुक्ला है तो वो शुक्ला से कर सकता है, या फिर कोई सिंह है, ठीक है, तो वो फिर सिंह से ही कर सकता है, ना कि अदर कास्ट से। तो इसका मतलब यही है। तो एक व्यक्ति अपने जीवन साथी का चुनाव अपने समूह से करता है तो उसे क्या कहते हैं? नंबर एक है प्रतिलोम विवाह, अनुलोम विवाह, अंतर विवाह और गंधर्व विवाह। तो इन क्वेश्चनों में से जो इन ऑप्शन है इनमें जो राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, उसको कहेंगे अंतर्विवाह, ठीक है। इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा दोस्तों सी नंबर, ठीक, ठीक है, आप लोग इसको ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। लिखा है कि निम्नलिखित में से वेस्टरमार्क ने बहुपति विवाह का मुख्य कारण किसको माना है? धार्मिक कारण, लिंगानुपात का अस, असमान होना, कम पैदावार, गरीबी। तो निम्नलिखित में से जो वेस्टरमार्क जी हैं उन्होंने बहुपति विवाह का मुख्य कारण जो बताया है या फिर माना है, उन्होंने माना है लिंगानुपात को, ठीक है, लिंगानुपात का असमान होना, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा। जिन छात्रों को थोड़ा बहुत समाजशास्त्र के बारे में जानकारी है, थोड़ा बहुत पढ़े हैं, तो इस क्वेश्चन का आंसर उनको अच्छे से मालूम हो गया होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि ग्राम, ठीक है, बहिर्विवाह का क्या तात्पर्य है? ग्राम बहिर्विवाह का तात्पर्य है, इनमें ऑप्शन मिल जा रहे हैं अपने गांव के बाहर विवाह साथी का चयन कर विवाह करना, शहर में विवाह करना, गांव में विवाह करना, गांव के बाहर विवाह करना। तो ग्राम, ठीक है, बहिर्विवाह का तात्पर्य है कि अपने गांव के बाहर विवाह साथी का चयन कर विवाह करना, यानी कि आप जैसे कि रामपुर में रह रहे हैं तो आप जो शादी है वो आनंदपुर से कर रहे हैं तो वो कहलाएगा ग्राम बहिर्विवाह, यानी अपने गांव के बाहर विवाह। जो भी दूसरे गांव में लड़की है उसके साथ शादी, उसको पसंद करना, चयन करना, उसके बाद उसको ब्याह लाना, यानी कि उससे शादी करना, तो वो कहलाएगा अपने विवाह के बाहर विवाह के साथी का चयन करना, और ये ग्राम बहिर्विवाह हो जाएगा। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम में आ भी सकता है, क्योंकि मैं वही क्वेश्चन प्रोवाइड करता हूँ जो इंपॉर्टेंट होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रतिलोम विवाह क्या है? जब ऊँची जात का पुरुष ऑप्शन मिल जाएँगे कि जब ऊँची जात का पुरुष नीची जात की स्त्री से विवाह करता है, जब पुरुष पत्नी को खरीदता है, जब ऊँची जाति की स्त्री निम्न जात के पुरुष से विवाह करती है, या इनमें से कोई नहीं। तो इनमें जो ऑप्शन दिए गए हैं उनमें लास्ट ऑप्शन है कि इनमें से कोई नहीं। तो जो प्रतिलोम विवाह है दोस्तों उसका मतलब होता है, ठीक है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर जिन छात्रों को मालूम है कमेंट सेक्शन में बताइए आप लोग पहले, ठीक है, हम थोड़ा वेट कर लेंगे इसके लिए। ओके, तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा, जब ऊँची जात की, ठीक है, स्त्री निम्न जात के पुरुष से विवाह करती है, या जब जब ऊँची जात का पुरुष नीची जात की स्त्री से विवाह करता है, इन दोनों ऑप्शनों में से एक राइट आंसर होगा। जिन छात्रों को इसका राइट आंसर मालूम है वो कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। इसके लिए हम वेट कर रहे हैं क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इसको मैंने शायद जब पिछले साल मैंने आप सभी को बताया भी था, तो ध्यान देंगे तो आपको अच्छे समझ में आ गया। प्लीज़ आप लोग कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए एक बार, इसके लिए हम वेट कर रहे हैं, थोड़ा गेस करिए थोड़ा बहुत आप लोग प्लीज़, इसके लिए हम रिक्वेस्ट करेंगे कि आप लोग थोड़ा वेट करिए, ठीक है। तो इस क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा मैं आपको बता दूँ, जो उन्होंने बताया वो तो सही होगा या फिर गलत होगा, ये आप लोग को भी मालूम हो जाएगा। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा सी नंबर, जब ऊँची जात की स्त्री निम्न जात के पुरुष से विवाह करती है तो वो प्रतिलोम विवाह कहलाता है, ठीक है, या वह प्रतिलोम विवाह होता है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर आप सभी को मालूम हो गया, सी नंबर, याद रखिएगा, बहुत ही टॉप लेवल क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये सब पूछे जाएँगे, आप लोग ये मत सोचिए क्वेश्चन पूछे नहीं जाएँगे। प्रतिलोम विवाह, विवाह से संबंधित हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन पाँच छः नंबर के तो आने ही आने हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब सब भाई मिलकर एक स्त्री से विवाह करते हैं तो उसे क्या कहते हैं। हालाँकि ये क्वेश्चन लिखा है वही मैं आप तक प्रोवाइड कर रहा हूँ। ये क्वेश्चन लिखने का मेरा मतलब कोई ज़रा सा भी इच्छा नहीं थी, क्योंकि ये क्वेश्चन पढ़ने में ही अजीब लग रहा है, ठीक है। तो फिलहाल क्वेश्चन आया था तो मुझे लगा आप तक जानकारी भी आपको देना है, क्योंकि बहुत सारे छात्र ऐसे हैं जो ये क्वेश्चन या इस तरह की बातें पहली बार सुन रहे हों, ठीक है। बहुपति विवाह कहेंगे, देवर विवाह कहेंगे, समूह विवाह कहेंगे, भ्रातक बहुपति विवाह कहेंगे। तो जब सब भाई मिलकर एक ही स्त्री से विवाह करते हैं तो उसे कहते हैं भ्रातक बहुपति विवाह, यानी कि राइट आंसर इस क्वेश्चन का हो जाएगा डी नंबर, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एक स्त्री का, ठीक है, एक स्त्री के या फिर एक स्त्री के कई पतियों के साथ विवाह बहुपति विवाह कहलाता है, ये परिभाषा किसने दी? रिवर्स ने, मिचेल ने, कपडिया ने, हाबल ने। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो आप लोग को कमेंट सेक्शन में बताना है। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा आठ नंबर, वो हो जाएगा हाबल ने, यानी कि ऑप्शन नंबर डी।
ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि हिंदू विवाह अधिनियम किस सन में पारित हुआ? सन उन्नीस सौ छप्पन में, सन उन्नीस सौ पंचानबे में, सन अट्ठारह सौ नब्बे में, सन उन्नीस सौ पचपन में। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा 1955, यानी कि option number D. Option number D right answer हो जाएगा इस क्वेश्चन का, डी नंबर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है कि प्रेम विवाह का परमात्मक, ठीक है, परात्मक नाम क्या है? प्रजापत्य विवाह, गंधर्व विवाह, ब्रह्मा विवाह, दैव विवाह। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर कौन सा? बी नंबर, गंधर्व विवाह। ठीक है, बी पे क्लिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है इलेवन नंबर, मुसलमानों में विवाह को क्या माना जाता है? धार्मिक संस्कार, सामाजिक समझौता, कानूनी संबंध, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा सामाजिक समझौता, यानी कि बी नंबर। ठीक है, इन ऑप्शनों में से राइट आंसर हो जाएगा वो सामाजिक समझौता। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन आपको इसमें देखने को मिल रहे हैं जो आप लोगों को अनसुने और अचंभित वाले लग रहे होंगे, लेकिन ये जो रियल है समाज में आप लोग जो चैप्टर्स हैं उनको पढ़ेंगे तो आपको अच्छे समझ में आएगा। राइट आंसर बी नंबर हो जाएगा सामाजिक समझौता। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन है कि निम्न में, ठीक है, निम्न में से मुता विवाह का प्रचलन है सिखों में, सुन्नियों में, ईसाइयों में, शियाओं में। ठीक है, तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का, यानी कि बारह नंबर क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा मुता विवाह का जो प्रचलन है वो है शियाओं में। ठीक है, शिया सुन्नी आपने सुना ही होगा, तो शियाओं में है। इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ध्यान में रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि वैवाहिक नातेदारी का संबंध किसमें है? पिता पुत्र में, माँ बेटी में, पति पत्नी में, इनमें से सभी में। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा क्वेश्चन का वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर, ठीक है, ऑप्शन नंबर सी, पति पत्नी में। ठीक है, डी सी नंबर हम क्वेश्चन का राइट आंसर सिलेक्ट करेंगे। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। मुसलमानों में विवाह के कितने प्रकार प्रचलित हैं? ऑप्शन में मिल जाएंगे तीन, चार, आठ, पाँच। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा थ्री, यानी कि ए नंबर। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है। लिखा है कि हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम किस सन में पारित हुआ? सन 1880 में, सन 1781 में, सन 1856 में, सन 1900 में। तो हिंदू विधवा पुनर्विवाह अधिनियम जो पारित हुआ था वो हुआ था सन 1856 में, इसलिए क्वेश्चन का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। I hope मैं ये भी कह सकता हूँ कि बहुत सारे आपको इस प्रकार के क्वेश्चन कभी यूट्यूब पे देखने को मिलेंगे। ठीक है, हालांकि और तो ऐसे ही जनरली तो आपको मिलेंगे फिजिकल रूप से, ठीक है, यानी डिजिटल रूप से आपको बहुत कम ही देखने को मिलेंगे जो मैं क्वेश्चन बता रहा हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है कि जब एक स्त्री के समय, एक स्त्री के समय एक समय में के से अधिक पति होते हैं तो उसे क्या कहते हैं? क्वेश्चन आप लोग फिर से पढ़ लीजिएगा, ठीक है, मैं रिपीट नहीं कर सकता दोबारा, ठीक है, तो आप लोग पढ़ लीजिएगा। नंबर एक मिल जाएगा अंतर विवाह, बहुपति विवाह, समूह विवाह, बहुविवाह, ठीक है। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा option number option number B, ठीक है, right answer option number B हो जाएगा, आप लोग ध्यान में रखिएगा, ठीक है, option number B. Next question है कि मुसलमानों में अस्थायी विवाह को क्या कहते हैं? जीहर, निकाह, मुताह, मेहर। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, यानी कि मुताह पे क्लिक करेंगे हम। ओके, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन कौन सा है कि विशेष विवाह अधिनियम कब पारित हुआ? सन अट्ठारह सौ अट्ठावन में, सन उन्नीस सौ सत्तानवे में और सन उन्नीस सौ चौवन में, और डी नंबर है उन्नीस सौ छियानवे में। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा उन्नीस सौ चौवन, सी नंबर पे हम क्लिक करेंगे, ठीक है। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान में रखिएगा, आपके एग्जाम में आ भी सकता है, क्योंकि टॉप लेवल के आप लोग खुद देख पाओगे कितने यूनिक और इंपॉर्टेंट क्वेश्चन मैं आपको बता रहा हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि नेक्स्ट क्वेश्चन यानी कि नाइनटीन नंबर है कि एक गाय और एक बैल अथवा इनके दो जोड़े वर द्वारा कन्या के पिता को देकर विवाह करने को क्या कहते हैं? अर्श विवाह, प्रजापत्य विवाह, असुर विवाह, गंधर्व विवाह। तो इन ऑप्शनों में से जो राइट आंसर हो जाएगा इस क्वेश्चन का वो हो जाएगा क्या? एक विवाह और एक बैल अथवा उनके दो जोड़े वर, वो ठीक है, वर द्वारा कन्या के पिता को देकर विवाह करने को कहते हैं, ठीक है, आर्ष विवाह, यानी कि A number right answer. Next question है कि निम्नलिखित में से कौन सा हिंदू विवाह का उद्देश्य नहीं है? रति आनंद, प्रजा, धर्म, अर्थोपार्जन। तो इन ऑप्शनों में से जो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा वो आप लोग कमेंट सेक्शन में बताइए जिन छात्रों को मालूम है। तो हिंदू विवाह का उद्देश्य नहीं है निम्नलिखित में से, ठीक है, निम्नलिखित कौन सा हिंदू विवाह का उद्देश्य नहीं, वो है अर्थोपार्जन, इसलिए क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डी नंबर, ठीक है दोस्तों। दोस्तों आज की इस वीडियो में मैंने टॉप लेवल के क्वेश्चन इंक्लूड किए थे जो कि समाजशास्त्र यानी सोशियोलॉजी से संबंधित थे। आई होप आपको थोड़े थोड़े क्वेश्चन समझ में आए होंगे, और भी क्वेश्चन आपको आएंगे, बस आप लोग कमेंट करिए, क्योंकि विवाह जो चैप्टर है उससे संबंधित बस कुछ मुझे लगा इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, हालांकि और भी थे लेकिन मुझे इंपॉर्टेंट यही लगे, इसलिए मैं वीडियो बना के अब तक प्रोवाइड कर रहा हूँ। अगर आपके कमेंट आएंगे तो और भी वीडियो, बहुत भी क्वेश्चन हम इंक्लूड करेंगे, लेकिन आप लोग कमेंट में बताइए कि अगला जो क्लास होनी चाहिए या फिर अगला जो हमारी वीडियो है वो कौन से सब्जेक्ट पे होनी चाहिए, कौन सा मॉडल पेपर प्रोवाइड करे, कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा, ठीक है। और Telegram चैनल का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। तब तक के लिए हम मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।